जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, आने वाले दिनों में Pakistan का मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ सकता है और इमरान खान के गवर्नमेंट के लिए ये मुश्किल अब काउंटर करना लगभग नामुमकिन बन जाएगा। दोस्तों, मैं यहाँ पे यूरोपियन यूनियन की तरफ से Pakistan के खिलाफ लिए जाने वाले एक्शन के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि European Parliament को भी अब Pakistan के खिलाफ ना कार्रवाई करने के लिए जवाब देना पड़ेगा। दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हाल ही में यूरोपियन यूनियन के पार्लियामेंट मेंबर के तरफ से ही सवाल उठाते हुए कहा गया है कि क्यों यूरोपियन यूनियन द्वारा Pakistan के खिलाफ कड़ा कदम उठाया नहीं जा रहा है और क्यों ऐसे देश का समर्थन किया जा रहा है जो आतंकी गतिविधियों में लिप्त है और पूरा दुनिया में आतंकी गतिविधियों को फैलाने के लिए फंडिंग प्रोवाइड कर रहा है। इवन FATF जैसे ऑर्गेनाइजेशन द्वारा भी जब Pakistan को grey-list में रखा गया है तो क्यों यूरोपियन यूनियन द्वारा Pakistan के ऊपर प्रतिबंध लगाया नहीं जा रहा है। दोस्तों, इन सवालों को उठाया गया है पार्लियामेंट मेंबर Thierry Mariani के तरफ से और उनके द्वारा Pakistan के हरकतों का खुलासा करते हुए ये भी बताया गया है कि Pakistan पूरा दुनिया के अंदर ऐसा देश बन चुका है जो पूरा दुनिया में आतंकी गतिविधियों को फंड कर रहा है और Pakistan को ऐसे फंडिंग प्रोवाइड करने वाले ऑर्गेनाइजेशन और लोगों के सेफ हेवन भी माना जा रहा है। दोस्तों, एक तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग का इस्तेमाल Pakistan द्वारा आतंकी गतिविधियों को फैलाने के लिए किया जा रहा है और इसे रोकने के लिए खाली Pakistan को grey-list नहीं बल्कि ब्लैक लिस्ट में शामिल करना चाहिए। इवन उनके तरफ से ये भी कहा गया है कि Pakistan को FATF के grey-list में बाहर निकलने के लिए जो कुछ निर्दिष्ट पॉइंट के ऊपर काम करने के लिए कहा गया था उसमें भी Pakistan सफल नहीं हो पाया और बार बार डेडलाइन कंप्लीट होने के बावजूद क्यों Pakistan को फिर से मौका दिया जा रहा है। दोस्तों, एक तरीके से उनके तरफ से European Parliament के ऊपर ही सवाल उठाते हुए कहा गया है कि जिस तरीके से Europe के अंदर आतंकी गतिविधियों को अंजाम दिया जा रहा है और इसके पीछे जिस तरीके से कुछ गिने चुने देशों का समर्थन भी है, उसके बाद क्यों European Parliament द्वारा बड़ा एक्शन नहीं लिया जा रहा है। दोस्तों, एक तरीके से देखें तो इसके अंदर इंटरनल पॉलिटिक्स भी है और कुछ पर्सनल इंटरेस्टों के वजह से कुछ ऐसे देश भी है जो Pakistan जैसे देशों को एक तरीके से समर्थन तो नहीं लेकिन उसे पूरा पूरी ब्लैक लिस्ट में भी शामिल नहीं कर रहा है ताकि उनका पर्सनल इंटरेस्ट खटाई में ना पड़े। पर दोस्तों, इस बार Europe के अंदर जिस तरीके का आतंकी गतिविधि हुआ और उसके बाद जिस तरीके से कुछ देशों के द्वारा इन घटनाओं का समर्थन करते हुए Europe के उन लिबरल देशों के खिलाफ ही बयानबाजी किया गया, उसके बाद Europe के बाकी देश भी काफी ज्यादा नाराज है। माना जा रहा है कि जल्द ही यूरोपियन यूनियन द्वारा भी Pakistan के खिलाफ कोई बड़ा प्रस्ताव लाया जा सकता है जिससे इस तरीके के माइंडसेट वाले देशों को सबक भी सिखाया जा पाए और इनका बड़बोलेपन के ऊपर भी लगाम लगाया जा पाए। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Pakistan एक ऐसा देश है जो दुनिया में कंगाली के तरफ आगे बढ़ रहा है और अगर Pakistan थोड़ा बहुत भी एक्सपोर्ट से पैसा कमा रहा है तो वो Europe के मेहरबानी से ही कमा रहा है। Europe द्वारा Pakistan को जीएसपी प्लस का स्टेटस दिया हुआ है, जिसके वजह से Pakistan बिना टैक्स का ही Europe में अपने सामान को एक्सपोर्ट कर पाता है। वहीं पे अगर Pakistan से ये स्टेटस Europe द्वारा हटा लिया जाता है तो आप समझ सकते होंगे कि Pakistan कतई ही इंडिया या अन्य देशों को काउंटर नहीं कर पाएगा। और जिस तरीके से इमरान खान और इमरान खान के पार्टी के मेंबरों द्वारा Europe के देशों के संविधान और लिबरल नीतियों के खिलाफ बयान देते हुए अपने ही माइंडसेट को प्रमुखता देने का कोशिश किया जा रहा है, उसके बाद अब Europe को Pakistan जैसे देशों के साथ किसी भी तरीके का हमदर्दी नहीं रखना चाहिए और ऐसे जीएसपी प्लस स्टेटस को भी हटा देना चाहिए ताकि Pakistan इकोनॉमिकली टूट जाए और आतंकी गतिविधियों को फंड ना कर पाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।